Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Anshu Digital Classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वैक्सीन सर्टिफिकेट को पासपोर्ट से लिंक कर सकते हैं। दोस्तों इसकी ज़रूरत क्या है, जैसे मान लीजिए आपको अब्रॉड जाना हो, जैसे कि विदेश में जाना हो, तो उस स्थिति में आपका जो वैक्सीन सर्टिफिकेट है वो पासपोर्ट से लिंक होना चाहिए, ठीक है। वैक्सीन सर्टिफिकेट को पासपोर्ट से लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से या कंप्यूटर से गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है cowin.gov.in, ठीक है, और एंटर कर देना है, ठीक है। जैसे ही एंटर करेंगे आपके सामने जो है कोविन का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको रजिस्टर ऑब्लिक साइन इन के बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको गेट OTP पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक OTP भेजा गया है, उस OTP को यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है। OTP डालने के बाद आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देना है। ये पेज ओपन होने के बाद आपको सबसे पहले रेज एंड इशू पे क्लिक करना है और इसमें आपको add passport details my vaccine certificate for travelling abroad, ठीक है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपको सेलेक्ट ए मेंबर पे क्लिक करना है और जिस मेंबर का आपको पासपोर्ट से लिंक करना है उस मेंबर पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस मेंबर का पासपोर्ट नंबर आपको एंटर करना है, ठीक है। दोस्तों पासपोर्ट नंबर बहुत केयरफुल से डालिएगा। यहाँ पे लिख भी रहा है कि you can not make changes to the passport details after submitting the request, be careful, यानी बहुत ध्यान से आप पासपोर्ट नंबर डालेंगे, ठीक है, क्योंकि एक बार जो आप डाल देंगे उसके बाद वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। पासपोर्ट नंबर डालने के बाद I declare पे क्लिक कर देना है और आपको सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं change ID to passport request यहाँ पे हो गया है, ठीक है। अब आप इस सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे सोनू कुमार हैं, इनका सर्टिफिकेट अब हम डाउनलोड कर रहे हैं। सर्टिफिकेट पे क्लिक कर रहे हैं, ठीक है। ये सर्टिफिकेट डाउनलोड हो गया। अब हम इस पे क्लिक करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं आईडी वेरीफाइड लिख रहा है पासपोर्ट, ठीक है। दोस्तों इस तरीके से आप अपना भी वैक्सीन सर्टिफिकेट पासपोर्ट से लिंक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।